Hello and welcome back. आज से एक और नया टॉपिक, नाम है Load Balancer. ए टू जेड सीखना है Load Balancer के बारे में। 30% थ्योरी है, बाकी प्रैक्टिकल ही प्रैक्टिकल है। यस, 3-4 वीडियो लगेंगे, पर AWS Load Balancer में मास्टर आप बन जाओगे, राइट। तो सबसे पहली चीज है, हमें यह समझना पड़ेगा कि Load Balancer का यूज केस क्या है, क्यों ये AWS के अंदर है, और चार टाइप के Load Balancer है: application Load Balancer, network Load Balancer, gateway Load Balancer और पुराना वाला भी एक क्लासिक Load Balancer. इन, इन सब में डिफरेंस क्या है? Practically as per AWS best practices हम Load Balancer को कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं, एग्जाम के अंदर क्वेश्चंस क्या क्या आते हैं, सब कुछ इस सीरीज में। अब पहले हम सीखते हैं कि Load Balancer का यूज क्या है। देखिए, मैं एक बात आपको बता दूं कि हमने ऑलरेडी वीपीसी सीरीज कंप्लीट कर ली है, तो यहां पे मैं ये एज्यूम करके चल रहा हूं कि आप लोगों को एवरीथिंग अबाउट वीपीसी नॉलेज है, राइट। आप लोगों को public subnet, private subnet, internet gateway, net gateway, ये सब का नॉलेज है, वो हम लोग एज्यूम करके चल रहे हैं, क्योंकि मैं वो सब कुछ रिपीट इस वीडियो में करने जाऊंगा या इस सीरीज में करने जाऊंगा तो बहुत ही लंबी सीरीज होगी, राइट। तो यहाँ पे मेरे पास एक वीपीसी डिजाइन है, यहाँ पे दो पब्लिक सबनेट है, एक एपी साउथ 1 में है, एक एपी साउथ 1 बी में है, 1A और 1B में है। क्यों? क्योंकि मुझे हाई अवेलेबिलिटी चाहिए। According to AWS best practice, अगर आपको हाई अवेलेबिलिटी चाहिए तो आपको मल्टीपल अवेलेबिलिटी जोन यूज करना पड़ेगा। एक अवेलेबिलिटी जोन कभी भी डाउन हो सकता है, तो आप अपने रिसोर्सेज दोनों अवेलेबिलिटी जोन में बनाओ और वहीं रिसोर्सेज बनाने के लिए दो सबनेट चाहिए। दूसरा प्राइवेट सबनेट है। पब्लिक सबनेट इंटरनेट से एक्सेसिबल हो सकता है, तो वेब सर्वर वगैरह हम पब्लिक सबनेट में रखते हैं। प्राइवेट सबनेट इंटरनेट से एक्सेस नहीं हो सकता है, तो इसके अंदर हम डेटाबेस सर्वर वगैरह रखते हैं। ओके, अब मुझे ये टास्क दिया गया है कि मेरी कंपनी का एक एप्लीकेशन है या तो वेबसाइट है जो मुझे चलाना है, राइट। मैं अपनी वेबसाइट EC2 में होस्ट करूंगा और इन नॉर्मल सर्कमस्टांसेस हम उसको पब्लिक सबनेट में प्लेस करते हैं। पब्लिक सबनेट में प्लेस करने से काम नहीं हो जाता है, साथ में हमें पब्लिक आईपी भी देना पड़ता है। जैसे मैं यहाँ पे एक पब्लिक आईपी दूंगा और यूजर इस पब्लिक आईपी से वेबसाइट को ओपन कर सकते हैं। अगेन प्रॉब्लम यही है, व्हाट अबाउट हाई अवेलेबिलिटी? अगर ये अवेलेबिलिटी जोन डाउन हो जाएगा तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन अगेन हम इस EC2 इंस्टेंस को मल्टीपल अवेलेबिलिटी जोन में प्लेस करेंगे और यहाँ पे हम एक और आईपी एड्रेस, पब्लिक आईपी एड्रेस ले लेंगे, राइट। अब क्वेश्चन ये आता है कि दो पब्लिक आईपी है, यूजर कौन से सर्वर को किस आईपी से ओपन करेगा। दूसरा प्रॉब्लम, कैसे हम स्विच ओवर करेंगे, एक सर्वर को प्राइमरी रखेंगे और दूसरे सर्वर को सेकेंडरी करेंगे। अगर इसको ऐसा करेंगे तो दूसरे के पैसे हम दे रहे हैं और यूज तो हम उसका एज ए सेकेंडरी करते हैं, तो प्राइमरी डाउन होगा, जैसे ये प्राइमरी डाउन होगा तब यूज करेंगे, तो डबल पैसे देने का क्या मतलब है। बेस्ट रास्ता ये है कि हम रूट 53 का यूज करें, राइट। रूट 53 क्या है? डीएनएस सर्विस है फ्रॉम AWS। हमने ऑलरेडी रूट 53 सीरीज भी पहले ही सीख ली। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपको समझने में दिक्कत ना आए, नहीं मालूम है तो वो सीरीज भी देख लीजिएगा। अब रूट 53 में आप ऐसा कर सकते हो कि आपकी वेबसाइट का एक नाम होगा, पहली बार कोई ओपन करेगा तो ये आईपी पे जाएगा, दूसरी बार ओपन करेगा तो ये आईपी पे जाएगा। ये फैसिलिटीज है यूजिंग डीएनएस सर्विस, इनके बीच में आप लोड बैलेंस कर सकते हो। बट अगर हमारे पास एक बेस्ट सर्विस है, एक स्पेसिफिक कंपोनेंट्स है जो इन दोनों के बीच में लोड बैलेंस ट्रैफिक अच्छी तरह से करेगा, सिक्योरली करेगा, एप्लीकेशन लेयर पे करेगा, तो, तो रूट 53 को यूज करने की जरूरत नहीं है। हम उसी सर्विस को यूज करेंगे जिसका नाम है Load Balancer. चार टाइप के Load Balancer है, यहां मैं जनरल बात करता हूं, ऑल्दो मेरा जो आइकन है वो एप्लीकेशन Load Balancer का है, तो बाद में हम डिफरेंस भी देख लेंगे, डोंट वरी अबाउट दिस। अब अगर मुझे इन दोनों EC2 इंस्टेंस का के बीच में लोड बैलेंस करना है, मुझे दोनों को इक्वली यूज करना है और मैं Load Balancer यूज करता हूं, तो सबसे पहला एडवांटेज आप देख लो जो आप रूट 53 से नहीं कर सकते, आपको इस EC2 इंस्टेंस को पब्लिक सबनेट में रखने की जरूरत नहीं है, आप उसको प्राइवेट सबनेट में रख सकते हो।
आप उसको प्राइवेट सबनेट में रख सकते हो। अब आप बोलोगे प्राइवेट सबनेट में रखेंगे तो आईपी, पब्लिक आईपी देने की ज़रूरत है? नहीं है। यानी कि आपके EC2 इंस्टेंस को पब्लिक आईपी एड्रेस देने की ज़रूरत नहीं है। अब और एक क्वेश्चन आएगा कि भाई EC2 इंस्टेंस है, वेब सर्वर है, प्राइवेट सबनेट में है, यानी इंटरनेट से तो एक्सेस हो नहीं सकता और पब्लिक सबनेट भी नहीं है, तो यहां पे हम पब्लिक सबनेट के अंदर रखेंगे Load Balancer को, राइट। Load Balancer मैं इस तरह प्लेस कर रहा हूं जो दोनों पब्लिक सबनेट को यूज करेगा, जिससे हाई अवेलेबिलिटी मिलेगी। अगर ये AP south one A down होगा तो ये यहां से चलेगा, वन बी डाउन होगा तो यहां से, यानी कि ये दोनों पब्लिक सबनेट को यूज करेगा। अब क्या होगा पूरी सिस्टम, जैसे मैं एक यूजर हूं, राइट, इंटरनेट में एक नॉर्मल यूजर हूं, मैंने Load Balancer यहां पे यूज किया है, तो Load Balancer का क्या होगा, एक यूआरएल होगा। तो बाहर से ओवर द इंटरनेट मैं अपनी रिक्वेस्ट Load Balancer यूआरएल पे भेजूंगा, राइट। अब ये Load Balancer इस रिक्वेस्ट को इस पर्टिकुलर EC2 इंस्टेंस में भेज देगी, यानी मेरा वेबसाइट यहां से खुलेगा। अगर कोई दूसरा यूजर है, फिर उसने भी रिक्वेस्ट किया, उसकी रिक्वेस्ट इस पर्टिकुलर EC2 इंस्टेंस में जाएगी, यानी मेरी रिक्वेस्ट डिवाइड हो गई अच्छी तरह से। ना EC2 इंस्टेंस को पब्लिक आईपी है, यानी कि वो इंटरनेट में एक्सपोज नहीं है, ना मुझे इसको पब्लिक सबनेट में रखना है, यानी वो बहुत ही सिक्योर वे से प्राइवेट सबनेट में प्लेस किए गए हैं। अब यहाँ पे एक और क्वेश्चन आपको आ सकता है, जैसे इस पर्टिकुलर EC2 इंस्टेंस को जैसे कि कुछ हो गया, लाइक नहीं चालू हो रहा है या वेबसाइट आप ओपन नहीं कर रहे हो, तो क्या होगा? अपने Load Balancer के अंदर हेल्थ चेक फैसिलिटी भी है, तो क्या होगा, ये Load Balancer इस EC2 इंस्टेंस का, सभी EC2 इंस्टेंस का हेल्थ चेकअप करता रहेगा। अगर ये EC2 इंस्टेंस डाउन है, राइट, और अगर कोई यहां से रिक्वेस्ट करेगा, ओके, अगेन अब Load Balancer को मालूम है कि भैया ये अभी डाउन है, ये हेल्दी नहीं है, तो ये सभी रिक्वेस्ट, सबसीक्वेंट रिक्वेस्ट ये EC2 इंस्टेंस जो दूसरा है उसको भेजेगी। आपको पता चल गया, आपने क्या कर दिया, आपने उसको रिपेयर कर दिया और आपने बोला इंस्टेंस स्टार्ट है। Load Balancer अपने आप डिसाइड कर लेगा क्योंकि उसके अंदर हेल्थ चेक फैसिलिटी है, वो देख लेगा सब कुछ सही है। अब अगर कोई रिक्वेस्ट आया again from the user, okay, वो यहाँ पे जाएगा और इसको भी रोटेशन में ले लेगा, राइट। ना ई सी टू इंस्टेंस को पब्लिक सबनेट में रखना है, जितने ई सी टू इंस्टेंस है उसको इक्वली हमें यूज करना है। सिक्योरिटी है, स्टिकी सेशंस हैं और पाथ बेस्ड राउटिंग है, कई सारे एडवांटेजेस है इस पर्टिकुलर Load Balancer के। बट ये तो एक इंट्रोडक्शन वीडियो था, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त। मिलते हैं अपकमिंग वीडियोस में। Thank you very much, see you in the next video. और इस वीडियो में जितना मजा आया सबसिक्वेंटली सभी वीडियो में मजा आएगा, ये हमारी गारंटी है। Thank you very much, see you in the next video, have a nice day, good bye.